भोंडसी थाना क्षेत्र में धुनेला के पास सेंट्रल पार्क सोसाइटी में जांच में 50 से ज्यादा विदेशी बिना पुलिस जानकारी के रहते हुए पाए गए। उनकी जानकारी फ्लैट मालिकों ने पुलिस को नहीं दी थी, जिसके बाद फ्लैट के मालिकों पर पुलिस ने कई धाराओं में केस दर्ज कर लिया है। यह कार्रवाई तब हुई जब पुलिस स्वतंत्रता दिवस को लेकर गुरुग्राम शहर में अभियान चला रही है। दरअसल स्वतंत्रता दिवस को लेकर गुरुग्राम पुलिस जांच अभियान चला रही है। भोंडसी थाना पुलिस ने कई जगहों पर अभियान चलाया। इसी दौरान पुलिस सेंट्रल पार्क सोसाइटी पहुंची। यहां मेंटेनेंस कार्यालय में मौजूद मैनेजर से लेकर जब रजिस्टर चेक किया गया तो 30 से ज्यादा फ्लैट में 50 से ज्यादा विदेशी रहते हुए पाए गए। जब इनके सी फॉर्म के बारे में पूछताछ की गई तब उसने जानकारी से इनकार कर दिया। पता चला कि फ्लैट के मालिक दूसरे देश में रहते हैं। इसके बाद थाना पुलिस ने केस दर्ज किया। भोंडसी पुलिस ने बताया कि फ्लैटों में दुबई, थाईलैंड समेत कई देशों के लोगों की पहचान की गई। गुरुग्राम पुलिस मामले की नियमानुसार आगे की कार्रवाई कर रही है। पुलिस प्रवक्ता संदीप कुमार ने गुरुग्राम वासियों से अपील की है। उन्होंने कहा कि विदेशी नागरिक के होटल, मकान, गेस्ट हाउस, फ्लैट्स में ठहरने की लोग पुलिस को सूचना दें और फॉरेनर एक्ट की धारा सात की पालना के तहत सी फॉर्म भरे। उन्होंने विदेशी नागरिकों को बिना सी फॉर्म भरे ठहराने पर सख्त कार्रवाई की चेतावनी दी। फॉरेनर एक्ट की धारा चौदह के तहत पांच साल तक की सजा का प्रावधान है। पुलिस प्रवक्ता ने कहा कि सी फॉर्म भरने से प्रशासन को विदेशी नागरिकों के संबंध में जानकारी मिलती है। सी फॉर्म से भारत में विदेशी नागरिकों की सुरक्षा के संबंध में आवश्यक कदम उठाना आसान हो जाता है। कोई भी व्यक्ति एफआरआरओ की website India F R R O dot G O V dot in पर रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया पूर्ण करके ब्यूरो ऑफिस इमिग्रेशन के ऑनलाइन पोर्टल पर भी फॉर्म भर सकता है। फिलहाल गुरुग्राम पुलिस ने विदेशी नागरिकों को ठहराने पर बावन फ्लैट्स मालिकों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया। अब पुलिस फ्लैट्स मालिकों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने जा रही है।